नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं। और ये जो वैकेंसी आई हुई है Jharkhand DAV से आई हुई है, जोन ए की वैकेंसी है जमशेदपुर के। तो इस वैकेंसी के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी की अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, अभी तक आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो देख लें, जहाँ पर मैंने बहुत सारे डीएवी की वैकेंसी बताई है झारखंड जोन की। तो ये जो वैकेंसी है DAV public school Jharkhand zone A से से आई हुई है। और यहाँ पे जो वैकेंसी है टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की है, रेगुलर, एडॉक और कॉन्ट्रेक्चुअल, तीन बेसिस पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट है। और यहाँ पे जो वैकेंसी है पीजीटी की English, physics, chemistry, math, biology और कॉमर्स की है, जिसमें मास्टर डिग्री विथ बीएड आपका होना चाहिए। इसके अलावा टीजीटी और पीआरटी एडॉक में टीचर की जो है English, math, general science, social science, Hindi, Sanskrit, computer science, music, fine art, physical education और नर्सरी टीचर की आवश्यकता है, जिसमें आपका बैचलर या मास्टर डिग्री विथ बीएड और टेट होना चाहिए। नॉन टीचिंग स्टाफ में यहाँ पे जो है office assistant, UDC, LDC, library assistant की वैकेंसी है। और टोटल जो वैकेंसी है देख सकते हैं DAV NIT Adityapur, DAV PS Gua, DAV PS Noamundi, DAV PS Chiraiya, DAV PS Jhinkapani, D TPS DAV PS Bharagora से आई हुई है। दोस्तों, टोटल जो है छः स्कूल की वैकेंसी है। और आपको अधिक जानकारी के लिए जो वेबसाइट है D A V R D J H zone A dot com पे जा करके एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है और सारा गाइडलाइंस को पढ़ना है। एज आपका 35 से बिलो होना चाहिए। एज की गणना 1/4/2022 से तक की जाएगी। और फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। रिटन टेस्ट इसका 27/3/2022 को संडे को होगा 10 बजे से। और जो वेन्यू है D A, D A V public school N I T campus Adityapur Jamshedpur में होगा। Last date of submission online application 20 मार्च 2022 है। कोई भी डाउट या कंफ्यूजन होता है तो यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया, दो दो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अच्छी वैकेंसी है, आप ज़रूर फिल करें। आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे भी कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।